मुरदबाद के थाना कडगर इलाके की रहने वाली एक महिला ने अपने ससुरालियों पर गंबीर आरोप लगात हुए कहा कि उसके पती को पिछले एक साल से गायब कर दिया गया है वह पुलिस और पेशाशनिक अधिकारियों के चक्कर लगाकर ठक चुकी है जिसके चलते उस पिछले एक साल से कहीं गायब कर दिया है उसकी दो बेटिया है जिने पाले में महनत मजडूरी कर रही है रूबी ने बताया कि उसके शादि को 11 साल हो चुके हैं शादी के समय से ही उसे दहेज के लिए परेशान किया जाता रहा और चौरी चिपर उसके पती की दूसरी शा पायोग में अपनी शिकायत दर्च कराकर इंसाफ की गोहा लगाई है। देखना ये कि महिला को कब तक इंसाफ मिलता है। मैं ये अपनी एप्लिकेशन मुख्यमंत्री पोटल पर और महिला एक को भेजी है। ताकि मुझे इंसाफ मिल सके मैं और मेरे बच्चे दर्दर की ठोकर खाने से बच जाए। तो कहां नहीं पती आपके। मुझे कुछ नहीं पता है लेकिन ये घरवालों को भली परकार जानकारी है कि वो कहां पर हैं उनकी नौलिज में ही है और उन्होंने ही सब कुछ किया। बताने को तैयार नहीं है नहीं मेरे पती को बुलाते हैं। क्या चाहती हैं आपके। मैं ये चाहती हूँ कि मुझे मेरे पती मिले और मेरे बच्चों को इंसाफ मिले और हम दर्दर की ठोकर से बच जाए। पुलिस को भी भली पिरकार जानकारी है थाना कड़ घर में जाती हूँ तो पुलिस यह कहती है कि हम क्या करें तेरे सस्राल वालों ने किया है तो बो जाने और तू जाने हम इसमें तेरी कोई मदद नहीं कर सकते तेरा पती तेरे सामने ही नहीं आना चाहता